IIT JAM के एग्ज़ाम forms aane wale hain, बिल्कुल सही सुना आपने। तो बहुत ही जल्दी IIT JAM के एग्ज़ाम फॉर्म आने वाले हैं। फिफ्थ ऑफ सितंबर को आपके एग्ज़ाम forms आ जाएंगे। IIT JAM का एग्ज़ाम फॉर्म कैसे भरना है, क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है और कौन सी वेबसाइट से भरना है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, ये चारों बातें आज की वीडियो में हम कवर करेंगे। So let's start. Hello everyone, welcome to Sparkup Classes, this is Suman Yadav. First of all, तो IIT JAM का फॉर्म भरने के लिए आपके पास आ, कोई भी ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, चाहे आप बीए किए हो, बीएससी किए हो, बीकॉम किए हो, कुछ भी आपने मतलब ग्रेजुएशन की डिग्री एक्वायर की है तो उस बेसिस पे आप अपना पेपर चूज कर सकते हो और आप एग्ज़ाम दे सकते हो। अगर आपने गैप भी कर दिया है, मतलब मान लो आपका ग्रेजुएशन पूरा हुआ है 2021 में और आप 2024 में पेपर देने जा रहे हो, तब भी कोई दिक्कत नहीं है, इसमें गैप से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है, ठीक है। तो कोई भी ग्रेजुएशन डिग्री वाले बच्चे अपने रेस्पेक्टिव सब्जेक्ट में IIT JAM का एग्ज़ाम दे सकते हैं और ये एग्ज़ाम पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए है। ओके, IIT JAM exam देने के बाद आप एमएससी कर सकते हो, एमटेक कर सकते हो या एमएससी पीएचडी डुअल डिग्री कर सकते हो। ये तीन कोर्सेज में आप एडमिशन ले सकते हो। एग्जाम फॉर्म आपके फिफ्थ ऑफ सितंबर को रिलीज होंगे और ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर को क्लोज हो जाएंगे, ठीक है। तो इसी के बीच को आप, में आपको एग्जाम फॉर्म भर देना है। अगर आप डिले करते हो तो लेट फीस के साथ आप ट्वेंटी नवंबर तक भी फॉर्म फिलअप कर सकते हो। एग्जाम इसका इलेवेंथ ऑफ फरवरी को होना है और एट्थ जनवरी को आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। ये सारे डिटेल्स हैं आपके डेट से रिलेटेड। I hope आपको समझ में आई होंगी। एंड इसका कैरियर स्कोप बहुत ही अच्छा है। आप आईआईटी से एमएससी करते हो तो आपके प्लेसमेंट्स लगते हैं, प्लस अगर आप कहीं पढ़ाना चाहते हो, टीचिंग फील्ड में जाना चाहते हो तो आपको बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है, ठीक है। तो ये सारी कुछ बातें हैं आपके आईआईटी से रिलेटेड। एलिजिबिलिटी मैंने आपको बता ही दी, मैंने आपको अच्छा वेबसाइट बता दे रही हूँ कैसे फॉर्म फिलअप करना है। फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको jam dot I I T M dot A C dot in पे जाना है। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिलहाल एप्लीकेशन अवेलेबल नहीं है, पर इसी लिंक पे आपको फिफ्थ ऑफ सितंबर से एप्लीकेशन मिल जाएगा, ठीक है। फॉर्म फिलअप करने का लिंक आपको मिल जाएगा। तो आपको डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक प्रोवाइड कर दे रही हूँ, आप वीडियो को सेव करके रख लो। जब भी फिफ्थ ऑफ सितंबर होता है उसके बाद से आप पेमेंट कर सकते हो। जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी और मेल के लिए, जितने भी मेल कैंडिडेट इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए फ़ीस आपकी वन सब्जेक्ट की रहने वाली है अट्ठारह सौ और टू सब्जेक्ट्स की रहने वाली है पच्चीस सौ, ठीक है। फीमेल कैंडिडेट और S T S C candidate के लिए फ़ीस रहने वाली है आपकी नौ सौ रुपये पर सब्जेक्ट। दो सब्जेक्ट लेना चाहते हो तो बारह सौ। दो से ज़्यादा सब्जेक्ट आप नहीं ले सकते क्योंकि दो ही शिफ्ट में एग्जाम होता है, मॉर्निंग एंड इवनिंग। एक सब्जेक्ट आप मॉर्निंग से ले सकते हो, एक सब्जेक्ट आप इवनिंग से ले सकते हो। कंप्लीट डिटेल जाननी है तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हो।
अभी मैं सिर्फ आपको हल्का हल्का सा आइडिया दे रही हूँ, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं। एंड डॉक्यूमेंट्स क्या क्या ज़रूरी हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल आपका ग्रेजुएशन का आपके पास सर्टिफिकेट्स होना चाहिए। अगर आप अपीयरिंग में हो तो आप अपीयरिंग डाल सकते हो फाइनल ईयर में। अगर आपका फाइनल हो चुका है ग्रेजुएशन तो तीनों साल की मार्कशीट विथ डिग्री आप प्रोवाइड करोगे। डिग्री सर्टिफिकेट ग्रेजुएशन के दो से तीन साल बाद मिलता है, तो अगर आपको नहीं मिला है तो आप उस पर, ये मैंडेटरी नहीं है, लेकिन अगर आपके पास है तो आप फिलअप कर देना, आप डाल देना उसे, ठीक है। नेक्स्ट आपको टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट लगेगी। कैटेगरी सर्टिफिकेट आपका इसी साल का होना चाहिए, यानी 2023 के पहले का नहीं होना चाहिए, अप्रैल 2023 के बाद का ही होना चाहिए, तभी वो एक्सेप्टेबल है, अदरवाइज आपको जनरल कैंडिडेट माना जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं आपकी बात बताऊं तो आपको आधार कार्ड या कोई भी आईडी कार्ड आपके पास होना चाहिए। जिस कॉलेज से आपने ग्रेजुएशन करना है उसका address, proper address with pin code आपके पास अवेलेबल होना चाहिए, वो चीज़ें आपको अपलोड करनी होगी। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपकी आ, है ये कि आपने कौन से सब्जेक्ट से आपने एमएससी की, बीएससी की है या बीए किया है, कोई भी ग्रेजुएशन आपने कौन से सब्जेक्ट से किया है, वो सब्जेक्ट्स आपको फिल करने होते हैं, ठीक है। तो ये सारी कुछ बातें हैं डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड, आई होप आपको समझ में आई होंगी। फोटो सिग्नेचर तो लगना ही लगना है, फोटो में वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, सिग्नेचर भी वाइट बैकग्राउंड पे ही होना चाहिए, ब्लू ब्लैक पेन से। इतनी सारी चीज़ें आपको ज़रूरत पड़ेंगी। एंड फोटोग्राफ रिसेंट की होनी चाहिए, बहुत पुरानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। रिसेंट फोटोग्राफ आप क्लिक कराना विथ वाइट बैकग्राउंड और उसे अपलोड कर देना, ओके। तो इतनी सारी चीज़ें आपको लगेंगी। Wish you all the best for your exam. कोई भी अदर आपको डिटेल चाहिए so do let me know in the comment section, I am always active for you. Wish you all the best.